कुछ क्याना चाहरी हो जा? जी आप एक बात बताएंगे सच सच तुम जानती हो तुम से जूट बोलता नहीं हो मैं तुम तो आईना हो मेरा क्या आपने मुझसे एक वारिस के लिए शादी किया है? क्या फजूल बात हाई है? चाहब आप रिलाक्स करें तुम अकवास फरकंदा नहीं किया है तो नहीं उन्होंने मुझसे कुछ भी नहीं कहा इस घर में ऐसा कौन है जो यह बात करेगा बताओ मुझे खाल खिच्वा दूगा मैं उसकी आप नराज मतो बस मुझे ख्याल आया तो मेरा सूचा आपसे पूछ लो आप प्रीज गुसा अमत करें ने जान तुम्हारे दमाग में यह बात नहीं आ सकती यह डाली है किसीने बात तुम्हारे दमाग में कमें तुम्हे बरुस आया ना मुझे जी तुम्हे बात सोची ऐसे तुम्हारे जान मुझे अवलाद की कोई खाइश है नहीं लेकिन अगर अल्ला देगा नहीं तो खुशी से उसे सीने से लगा रहा है तुम्हे शादी करने की सबसे बड़ी बचेए मेरी मुआबबत है यसी मुआबबत की वजए से अपना है तुम्हे कुछ और मद सोच रहें तुम्हें क्या काई आपने राहमा से? हमने उन से कुछ नहीं कहा हूँ दोबारा नहीं पूछूंगा माई एक नंबर की जूटी है वो आप से कुछ भी खलस लग कहती है और आप मान लेते आइंदा राहमा से को गलत बात मत करना मने जबहान कीचलूंगा तुमारे और आइंदा अगर अब कुछ कहना उसको तो अपनी जिन्दगी से पार निकालतूंगा कहां जा रही है मैं कहां जाओंगी सर्दार साब से क्या कहा है आप मैं क्या कहूं गयों से तो उन्होंने यूही हमें एक खड़ेरे में खड़ा कर दिया कोई तो बखबास की हो कि ना मैं आपके बारे में सेफ से कोई बात नहीं करती हैं आपकी तरह इल्जाम लगाने की आदत नहीं हो जाए राइमान देखो आप सेफर रह्मान की खुशी और सेफर रह्मान हमारी हम सेफर रह्मान से दिल और चांद से महभबत करते हैं आप खुदा के लिए ऐन के दिल में हमाई नब से कोई न फरत मत आलिएगा कंते हैं कि किमी आदि अफा कश्ड़ नेए हुं किया कर रही है मैंने कुछ भी ले किया हुआ है आदि हॉआ ने तुम आप दोनों से कोई शिगायत नहीं चाहिए दोनों से नहीं चाहिए मुझे शिगाई आप दोनों पे लाजम है एक दूसरे के इसक्ञा करें और आइंदा ना मैं कुछ ऐसा देखू ना कुछ सुनु बस सेब झाल झाल झाल